तो दोस्तों आज है थर्टीएथ मार्च 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे पावर सेक्टर की दिग्गज कंपनी NHPC लिमिटेड शेयर्स के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। देखते ही देखते शेयर में थोड़ा थोड़ा हमें रिकवरी देखने को मिला, जैसे कि लास्ट पाँच दिन के अंदर शेयर लगभग साढ़े छः परसेंट के करीब मूव कर चुका है। जैसे कि आखिरी दिन थर्सडे के दिन शेयर क्लोजिंग भी एकदम 90 की बॉर्डर लाइन पे 89.30 रुपीस पे लगभग 0.51% तेजी के साथ। ऐसे में देखिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आया फंड रेजिंग से रिलेटेड, साथ में दोस्तों एक ब्रोकरेज ने इसको डाउनग्रेड किया। तो ये सारे खबर के ऊपर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे अच्छे से, और आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है NHPC लिमिटेड की शेयर के ऊपर। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखना, because news दोस्तों काफ़ी सीरियस है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक एक करके मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहला जो न्यूज़ है फंड रेजिंग से रिलेटेड, जैसे कि आप देख सकते हो ऑलरेडी मैं आपको लास्ट ट्रेडिंग वीक पे इन्फॉर्म भी किया था, याद करके देखिए कि बीच में एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग है, उस मीटिंग के दौरान आपको आउटकम देखने को मिलेगा कि कितने करोड़ का फंड रेज करेगा कंपनी अपकमिंग फाइनेंशियल ईयर पे, मतलब जो फर्स्ट अप्रैल से शुरुआत होने जा रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो न्यूज़ की headline, NHPC board approve raising 6100 crore debt in financial year 25। तो अपकमिंग फाइनेंशियल ईयर पे कंपनी टोटल 6100 करोड़ का दोस्तों वाया डेट के थ्रू यहाँ पे फंड रेज करेगा। अब देखिए फंड रेज करने का, जैसे कि इसके पहले मैं आपको बहुत बार समझाया था, बहुत अलग-अलग तरीका है, अलग-अलग तरीके का अलग-अलग इंपैक्ट देखने को मिलता है। सपोज देखिए जिनको नहीं मालूम उनके लिए मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। सपोज सी फॉर कंपनी, ये एक कंपनी है, इसको करना है फंड रेज। तो इनके हाथ में देखिए दो मेन तरीका है। एक हो गया आपका इक्विटी शेयर को बेच के, जैसे कि सपोज एग्जांपल हो गया, नाम आपने सुना होगा क्यूआईपी के रूट में कोई कंपनी फंड रेस करता है, fpo के रूट में, ओएफएस तो आपने सुना होगा। ये अलग-अलग दोस्तों फंड रेस करने का तरीका है इक्विटी शेयर सेल करके। अब जब कोई कंपनी इक्विटी शेयर को सेल करके फंड रेस करता है, उसमें हमेशा डिस्काउंटेड वैल्यूएशन में किया जाता है, तो जिसके कारण 80% चांस है शेयर में गिरावट होता है। जैसे कि आपने देखा होगा जब कोई कंपनी ओएफएस लॉन्च करता है डिस्काउंटेड वैल्यूएशन पे शेयर में गिरावट होता है। सेम चीज़ क्यूआईपी के केस में भी होता है, fpo के केस में भी होता है। अब दूसरा जो इंपॉर्टेंट तरीका होता है वह है बॉन्ड्स के थ्रू। बॉन्ड्स के अंदर भी अलग-अलग सेगमेंट है, जैसे कि आपका एनसीडी हो गया, यानी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर हो गया, नॉर्मल डेट हो गया, लोन हो गया, ठीक है। तो इसके थ्रू जब कोई कंपनी फंड रेज करता है उसमें हमेशा करेंट मार्केट वैल्यूएशन, तो मतलब कंपनी का आज की डेट पे जो वैल्यूएशन है, प्रेजेंट वैल्यूएशन, उसके ऊपर किया जाता है, तो जिसके कारण 80% चांस है शेयर में तेजी होने का। क्लियर हो चुका है दोस्तों। तो जिसके कारण दोस्तों यहाँ पे कंपनी क्लियरली मेंशन किया कि ये जो 6100 करोड़ का फंड रेज करेगा पूरा फाइनेंशियल ईयर 25 में, धीमे धीमे करके थोड़ा थोड़ा करके वो कंप्लीटली होगा नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर, यानी एक बॉन्ड्स के थ्रू। देख, देख सकते हैं क्लियरली मेंशन किया कि नॉन कन्वर्टेबल कॉर्पोरेट बॉन्ड, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं एनसीडी, यानी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के थ्रू, ठीक है। अब ऑलरेडी दोस्तों कंपनी इसके ऊपर एक्शन भी लेना शुरू कर चुका है। मतलब जिस दिन ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग आउटकम निकला सेम डे रात को ही देखिए एक और न्यूज़ आया, देखिए NHPC ink pact with Japan bank for international corporation for JPY twenty billion loan. तो इंडियन करेंसी वाइज कितना मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ और यहाँ पे जो भी आर्टिकल्स लिखा है तो पढ़ के सुनाता हूँ। ये देखिए, मतलब फंड रेज ऑलरेडी कर भी चुका है और किस पर्पस किया ये भी आपको जानना जरूरी है। एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है कंपनी के हाथ में, उसको आ, करने के पर्पस, ठीक है। ये देखिए, state owned hydro power giant NHPC on Thursday, Thursday मतलब सेम डे रात को, मतलब इसका इंपैक्ट हमें इमीडिएटली मार्केट में देखने को नहीं मिला। सोमवार के दिन जब बाजार ओपन होगा तब आपको जाके देखने को मिलेगा। ये देखिए, it has inked a loan agreement of JPY twenty billion, यानी इंडियन करेंसी वाइज अराउंड एक हज़ार एक सौ करोड़, ग्यारह सौ करोड़ का दोस्तों fund raise with Japan bank for international corporation, यानी short form JBIC for developing, ये देखिए 300 megawatt solar project in Bikaner Rajasthan. तो कंपनी को दोस्तों आज से लगभग कुछ टाइम पहले हमने देखा था, कुछ टाइम मतलब ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने ही होगा, आपके साथ मैं शेयर भी किया था कि 300 मेगावाट का एक सोलर प्रोजेक्ट ऐसा मिला है राजस्थान से, याद करके देखे। तो ये प्रोजेक्ट को करने के लिए कंपनी टोटल 1100 करोड़ का फंड रेस किया, मतलब यहाँ पे पैसा लिया है कहाँ से, जापान की एक बैंक है, Japan bank of international corporation नाम करके। This is the first kind of loan syndication by NHPC with JBIC for the financing of renewable energy project, a company statement said. तो ये पहली बात दोस्तों NHPC कोई बाहर की ये जो बैंक है जापान की, इस बैंक के थ्रू दोस्तों यहाँ पे फंड रेज कर रहा है। होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है, फिर भी कोई डाउट्स है तो प्लीज़ मुझे कमेंट के थ्रू बताइए। अभी हम इस न्यूज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। अब प्रॉब्लम देखिए ये है कि बहुत लोगों को, बहुत सारे ब्रोकरेज को ना ये सह नहीं जाता। और ये न्यूज़ देखिए मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, ये देखिए, this PSU stock has a sell call for Kotak equities. इसका पूरा मैं आपको रिकॉर्ड भी दिखाऊंगा, आप देखते जाइए और मजे लीजिए। ये देखिए 32% downside likely amid execution risk. तो बेसिकली कोटक इक्विटीज़ नाम आपने सुना होगा, इसके पहले भी बहुत बार बहुत सारे कंपनी की शेयर को डाउनग्रेड किया था, कहीं 40% कहीं 50%। उसका भी क्या ट्रैक रिकॉर्ड है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, बस देखते जाइए। तो बेसिकली यहाँ पे मैं आपको एक बार शेयर का नाम दिखाता हूँ, बहुत लोग थोड़ा यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे कौन से पीएसयू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे NHPC को ही सेल रेटिंग दिया, उसके साथ साथ टारगेट दिया साठ रुपये। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, आपको क्या लगता है कि यार साठ रुपये तक पहुंच जाएगा, या ये वही पुराने तरीके, पहले शेयर को डाउनग्रेड करो फिर खुद ही बाई करो, या इनका ही कोई भाई है उनको बोलेंगे भाई बाई कर, बाई कर लिया, फिर रिटेल इन्वेस्टर रिग्रेट करेगा, शेयर ऊपर भागने लगेगा। सेम चीज़ दोस्तों इसके मल्टीपल टाइम्स ये लोगों ने किया। मैं आपको ध्यान से दिखा रहा हूँ क्योंकि आप लोग थोड़ा अलर्ट हो जाइए। मेरा इस चैनल के थ्रू जो आपको वीडियो शेयर करता हूँ उसका पर्पस ये दोस्त देखिए, रिटेल इन्वेस्टर्स को अलर्ट करना। मैं आपको एक एक न्यूज़ दिखाता हूँ, ध्यान से देखना। ये जो न्यूज़ है ना, ये आज का न्यूज़ नहीं है, आज से लगभग एक साल पहले का न्यूज़ है। लास्ट ईयर 8 जून 2023।
उस टाइम पे भी हमने देखा था कि एक कंपनी था जिसका नाम है टाटा मोटर्स, ठीक है, टाटा मोटर्स को डाउनग्रेड किया था। मैं आपको दिखाता हूँ इसका टारगेट प्राइस क्या दिया था, और आप मुझे बताइए कि आज की डेट में टाटा मोटर्स कहाँ पे है। एक साल भी पूरा नहीं हुआ। ये देखिए टाटा मोटर्स को एक तो डाउनग्रेड किया, टारगेट प्राइस दिया, ये देखिए, ये देखिए टारगेट प्राइस कितना 530। दोस्तों मैं अगर गलत नहीं हूँ तो बहुत जल्दी टाटा मोटर्स 1000 क्रॉस करने जाएगा। तो मतलब एक साल पे इनका टारगेट आया था 530 और आज की डेट में शेयर कहाँ पे चल रहा है, 1000 के आसपास। तो मतलब ये लोग खुद ही अपना बेइज्जत करता है। एक और आपको मैं न्यूज़ दिखाता हूँ, ये देखिए यही सेम ब्रोकरेज ने के पी I T को भी डाउनग्रेड किया था, वो भी बहुत ज़्यादा। मैं आपको एक, एक बार दिखाता हूँ, एक, एक मिनट बस मुझे टाइम दीजिए, थोड़ा मैं आपको ढूंढ के, हाँ ये देखिए मिल गया। सेम देखिए कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ नाम दिख गया, केपीआई टेक्नोलॉजी को सेल रेटिंग दिया, टारगेट प्राइस कितना दिया नौ सौ चालीस रुपए का। भाई साहब कुछ दिन पहले शेयर देखिए अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया था सोलह सौ के ऊपर जाके, आज लगभग कोई डेढ़ हज़ार के आसपास ट्रेड करा है। तो मतलब देखा अब अच्छा एक और चीज़ देख लीजिए, ये कब का न्यूज़ है, बहुत लोग कंफ्यूज होंगे कब का न्यूज़ है। ये देखिए नवंबर दो हज़ार तेईस का न्यूज़ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए ये बहुत पहले भी हो चुका है, बहुत बार हमने देखा था बहुत सारे ऐसे शेयर को डाउनग्रेड किया था। उसके बाद अच्छा रिसेंट टाइम में मैं बोलना भूल ही गया, रिसेंट टाइम में हमने देखा था हमारे जो चेबी आ, क्या बोलते हैं सेबी चीफ की तरफ से जब स्मॉल कैप मिड कैप को डाउनग्रेड किया था, रिस्की बताया गया था। सेम टू सेम चीज़ हमें कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ द्वारा भी देखने को मिला। ध्यान से देखना, ये ज़्यादा पुराना न्यूज़ नहीं है, ये हाल फिलहाल में आ, ये देखिए अपडेट का जो कटिंग है, ये देखिए फिफ्टीन मार्च का अपडेट है, ठीक है। सेम दिन पे हमने देखा था कोटक की तरफ से भी सेम चीज़ आया था कि mid and small cap still full of low valuation, clearly देखिए इनकी तरफ से मेंशन किया। बाकी दोस्तों आपको I think कि आप समझदार हो, समझ गए कि यहाँ पे क्या मामला चल रहा है, क्या खेल चल रहा है। बाकी आप कमेंट के थ्रू बता दीजिए, ठीक है। और लास्ट डे की बात करें देखिए NHPC की शेयर में काफ़ी अच्छा कारोबार भी देखने को मिला, जैसे कि वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा था, लगभग सात करोड़ आठ करोड़ के आसपास हमें टोटल शेयर वॉल्यूम देखने को मिला। डिलीवरी भी एक डिसेंट आपका देखने को मिला ऑलमोस्ट 29.75% के आसपास, ठीक है। अब देखिए जिस वजह से मैं बार बार क्या बोलता हूँ, देखिए ये सारे जो ब्रोकरेज है, कोई बड़े रेटिंग एजेंसी कंपनी, इवन मैं खुद मेरे बातों पे या किसी ब्रोकरेज की बातों में कोई रेटिंग एजेंसी कंपनी के बारे में यहाँ पे इन्वेस्ट या कोई डिसीजन मत लेना। कंपनी की बैलेंस शीट, जो कि अक्सर मैं बोलता रहता हूँ, कंपनी की बैलेंस शीट कंपनी का बैकबोन होता है, वो अगर सही रहा जरूर चाहिए, फुल कॉन्फिडेंट के साथ चाहिए, बट हाँ एट द सेम टाइम थोड़ा पेशेंस भी रखिए, पेशेंस दिखाइए, तभी आपको मार्केट के थ्रू यहाँ पे पैसा मिल सकता है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे न्यूज़ तो हमने कवर कर लिया, बात करेंगे टेक, टेक्निकल एनालिसिस। चलिए मैं आपको सीधा स्क्रीनशॉट के ऊपर लेकर चलता हूँ। मैंने ओपन कर लिया NHPC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। फटाफट मैं आपको थोड़ा एंट्री पॉइंट और सपोर्ट और रेजिस्टेंस बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो अभी इसका R S index wise almost neutral zone पे ही है, तो ज़्यादा अभी हड़बड़ करने की जरूरत नहीं। शेयर ऑलमोस्ट लास्ट दो महीने के अंदर काफ़ी नीचे पहुंच चुका है। लास्ट टाइम शेयर अपना हाई टच किया था फरवरी की फर्स्ट वीक पे, बीच में जब गिरावट हुआ था सेवेंटी के आसपास, और लास्ट कुछ दिनों पर थोड़ा थोड़ा हमें रिकवरी भी देखने को मिला। ऐसे में बात करें सबसे पहला देखिए यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, जैसे कि लास्ट भी हमने देखा था नाइन्टी के आसपास रेजिस्टेंस मिला। ये लेवल को अगर ब्रेक किया उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस 90, 98, तो ये दो रेजिस्टेंस मैं आपको बता दिया। एज पर चार्ट पैटर्न नीचे की तरफ दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी आप चाहते हो यहाँ पे तो थोड़ा नोट भी कर, कर सकते हैं, जरूरत है तो, ठीक है। नीचे की तरफ दो सपोर्ट लेवल है, जैसे कि लास्ट डे हमने देखा था जहाँ पे सपोर्ट मिला था, एक था 85 के आसपास, ये पहला सपोर्ट लेवल।
दूसरा सपोर्ट लेवल दोस्तों ठीक उसके नीचे 75 के आसपास, जो कि इसके पहले हमने देखा था जब एकदम से सडन ड्रॉप हुआ था, दो बार सपोर्ट मिला था, ठीक है। तो ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस हो गया 90 98 और नीचे की तरफ आपका सपोर्ट हो गया 85 और 75, ठीक है। अब सवाल उठता है कि क्या एंट्री लेना चाहिए, क्या इसमें बाई करना चाहिए? तो देखिए वो तो मैन टू मैन डिपेंड करता है। मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए इस टाइप की कंपनी ये मत उम्मीद करना कि हाँ चलो ठीक है एक साल में अच्छा रिटर्न दे दिया मतलब नेक्स्ट कुछ मैंने भी अच्छा दिया, बट हाँ लॉन्ग टर्म अगर आप पेशेंसफुली वेट करते हो तभी जाके आपको एक अच्छा फिगर रिटर्न मिल सकता है, ठीक है। तो इस टाइप की शेयर में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो मैं बार बार बोलूँगा मिनिमम तो पाँच साल देना पड़ेगा। एक तो देखिए एडवांटेज ये भी है कि सरकारी कंपनी है, सरकार खुद इसको बैकअप कर रहे हैं रिन्यूएबल सेक्टर को, ठीक है, बहुत ही फ्यूचरिस्टिक सेक्टर डिमांड है। उसके साथ साथ क्योंकि सरकारी कंपनियां डिविडेंड बहुत अच्छा देता है, है कि नहीं, कुछ दिन पहले भी दिया था, तो एडवांटेज है, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये दोस्तों मेरे तरफ से आपको सजेशन रहेगा कि थोड़ा पेशेंस रहिए और जिनके पास हाई लेवल पे शेयर है, हाई रेट पे शेयर है, थोड़ा यहाँ पे पेशेंसफुली होल्ड कीजिए। बाकी देखिए जो भी होगा देखा जाएगा और मैं आपको साथ साथ अपडेट देता जाऊंगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।